अब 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 आप कि अब कि अब आप आप कि अब कुछ कम्प्यूटर पे टाइप टाइपिंग सीखना कोई मुश्वत का आप नही है सबसे पहले टाइपिंग के आपको टिक्निक सीखनी पड़ेगी देखो A S D F G F यहां से कॉमा L K J H J इसके उपर आप एक मेना प्रैक्टिस करनी पड़ेगी उसके बाद एक मेना उससे नीची वाले जो लैटर से उसTake उपर मेहनद करनी पड़ेगी उसके बाद जो उसके उपर वाले है ten उसके उपर एक मेहनद करनी पड़ेगी तो तो अगर आपको अच्छी टखनीक आती है ना तो आपको अच्छी तरह से टाइपिंग आएगी धिरे धिरे पहले कम जो छोटे छोटे वर्ड्स हैं जैसे सैड, बैड, गूड तो उनके ऊपर आपको प्रैक्टिस करें पढ़ेगी उसके बाद धिरे धिरे अच्छी तरह से एक बात और सुन लो कोई भी ग्यान है एक दिन में नहीं सीख सकता कोई व्यक्ति है मान लो कि आप कुछ सीखना चाहते हो उसके लिए आपको बार बार प्रैक्टिस करने पड़ेगी करने पड़ेगी और कोई कॉश्चन मैंने कोशिश किया है ऐसे करने की मन उदास हो जाता है करने सरता है जो के इस सीखने की बात नहीं है हर एक व्यक्ति कोई भी चीज सीखता है उस वक्त मन उदास हो जाता है मन कहता है कि ये काम मैंना करूँ जो मन है वो कहता है खाओ पीओ और एश करो ये जीवन का एक उदिश बन गया है लोगों का पर अगर आपने सीखना है आपके अंदर जज़बा है तो आपको अपने मन को मारेना पड़ेगा सर आसे 10 साल पहले मैंने सीखने को जी की थी और मैं सीख भी गए अच्छी होगी थी तो उसके प्रैक्टिस छोड़ दी अब होता ही नहीं है उस वक्त आपकी एज कुछ कम थी जो बच्चे होते हैं छेती सीखते हैं आपकी अब एज उससे 10 साल बिप गई तो प्रैक्टिस ध ओके प्यारी विधियार्थियों देखो कम्प्यूटर की क्लास में सबसे पहले आपको क्या आना चाहिए टाइपिंग इवन आप अकाउंटन्ट हो वगर आपको टाइपिंग नहीं आती है तो बैड पर आपने हमत नहीं हार नहीं उसको पूरे टक्नीक के साथ सीखो आप यह नहीं है कि आपने A को देखा A को डाल दिया S को देखा S को डाल दिया नहीं पूरे सिस्टम के हिसाब से जो पहले टाइपिंग मशीन की बुक आती है उसको आप रेफर करो तो धिर धिर सीखते जाओ एक वक्त आएगा एट टाइम मेरी जो स्पीड है 80 words per minute हो सकता इससे ज्यादा भी हो तो मैंने पूरे टक्नीक के साथ इसको सीखा है एक सेंपल आपको यहां देता हूं ओके वाई झाल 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 झाल